जबलपुर के गुरतपुर थाना अंतरगत रामपुर शौकिय च्छेदर में पारिपार्ण विबाद की चलते एक भाई ने अपने दो भाईयों पर शापु से हमला कर दिया जांगाया नुरी विवकू को इलाज के विक्तुरिया अस्पता दाया गया जोहां डॉक्तरों ने सब्सक्राइब करने पर मुर्द कुछित कर दिया जाओ सूचना मिलने के बाद मौके पर पाउट्टी गुरतपुर प्रिस ने मर्द कायद कर मामले कुछाच में लिया है आप मतादे कि मौके पर पौट्टे रामपुर शौकि प्रफारी रभादर सिंग नी जानकारी दित गुष्टे में कि पर दोनुब भाईयों पर शौको पर दोनुब निकाला और दोनुब भाईयों पर दर्श करते हुए वरार आरुपी को गिराबंदी करते हुए ग्रफतार कर दिया है पर दोनुब भाईयों ने बड़े वाले ने और छोटे वाले ने बंद करके मारे हमको हम भकते बखते गए हमने सो नमबर लगाई अचानक से लड़का आ गया चोटा वाला बीज बचामो उसके धोके से लग गई उसने बन के नहीं मारा अभी अमन नाम जो खतम हुआ है अ परिवारिक मामला अभी सामने आया है कि उसकी मृतक अभिशेक बेन की माने बताया है कि अभिशेक बेन और सूरज बेन सराब पीये थे उसको मा को परिशान कर रहे थे इसको लेके ऊझा चोटा बाई आमन में ने उसको चाकू जो किचन में रखा था उससे मारा है इससे बड़े भाई की मुर्ट्व हो गई है अभी शेक बेंसे एक बाई के जांग में चाकू लगा है यह दोनों पल्लेदारी का काम करते थे बेलदारी का काम करते थे यह टेंडर तू मानवा की घटना है प्रवाकर्शिंग परिया च्वकि